Welcome back to our channel HP GK के टॉप 500 क्वेश्चंस हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। इस वीडियो में हमने मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन ही आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए इंक्लूड किए हैं। वो क्वेश्चन जो बार बार प्रतियोगिता परीक्षाओं में रिपीट हुए हैं, उनकी ही ये 500 सीरीज स्पेशल हम लोगों ने बनाई है। हिमाचल प्रदेश में पर्वतारोहण संस्थान कहाँ स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में पर्वतारोहण संस्थान स्थित है मनाली में। और इससे रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट कि इस पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना की गई 1961 में। आप लोगों के लिए अगला प्रश्न, हिमाचल प्रदेश में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की लड़की का क्या नाम है? तो डिक्की डोलमा माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली हिमाचल प्रदेश की सबसे कम उम्र की लड़की थी और माउंट एवरेस्ट जो है वो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। एशिया का सबसे ऊंचा हॉकी स्टेडियम किस जिले में स्थित है? तो एक तो एशिया का सबसे ऊंचा हॉकी स्टेडियम हिमाचल प्रदेश में स्थित है और ये शिलारू में स्थित है और इस स्टेडियम की समुद्र तल से ऊंचाई 2450 मीटर है और इस हॉकी स्टेडियम यानी शिलारू हॉकी स्टेडियम को बनवाया था स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा। आप कौन से कॉम्पिटिटिव टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। हिमाचल प्रदेश में पैराग्लाइडिंग प्रशिक्षण कहाँ स्थित है? तो पैराग्लाइडिंग प्रशिक्षण आप लोगों का दिया जाता है बिलिंग, और ये बीड़ बिलिंग जो घाटी है ये जिला कांगड़ा में स्थित है। यहाँ पर पैराग्लाइडिंग का वर्ल्ड कप भी होता है और डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ये बिलिंग स्टेशन स्थित है और इस बिलिंग स्टेशन को हम लोग टेक ऑफ साइट के नाम से भी जानते हैं। और इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में और जगह जहां से पैराग्लाइडिंग की जाती है, एक है बंदला रिज बिजली महादेव कुल्लू में स्थित है, एक है कोठी परचम मनाली में स्थित है। ये जगह कोठी परचम से भी आपकी पैराग्लाइडिंग होती है और एक पब्बर घाटी, पब्बर घाटी से भी पैराग्लाइडिंग होती है और पब्बर घाटी चौपाल में स्थित है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता हिमाचल प्रदेश में कहाँ आयोजित होती है? तो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में बिलिंग घाटी में आयोजित होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, इंदिरा गांधी खेल परिसर किस जिले में है? तो आपने सुना होगा IGMC Shimla, Indira Gandhi medical college Shimla में है और आईजीएमसी शिमला में है तो इंदिरा गांधी खेल परिसर भी कहाँ स्थित है? शिमला में ही स्थित है और इस खेल परिसर का निर्माण किया गया था 1997 में। हिमाचल प्रदेश में पहला अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट मैदान कहाँ है? हमारे हिमाचल में ऐसा कौन सा क्रिकेट मैदान है जहाँ पर इंटरनेशनल लेवल का स्पोर्ट्स होता है? तो धर्मशाला में स्थित है अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट मैदान। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट मैदान हिमाचल प्रदेश में किस वर्ष बनाया गया? 2003 में बनाया गया और 2010 में यहाँ पर आईपीएल मैचों का आयोजन किया गया। तो हिमाचल प्रदेश के कौन से मैदान में आईपीएल मैचों का आयोजन हुआ है? तो धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम में हुआ है और यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच भी हुआ है। पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच किस किस देश के बीच खेला गया? तो भारत और इंग्लैंड के बीच खेला गया था धर्मशाला स्टेडियम में पहला एक दिवसीय क्रिकेट मैच, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच।
विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट स्टेडियम हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर है? तो चॉयल क्रिकेट स्टेडियम हिमाचल प्रदेश में सोलन डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और ये दुनिया का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट स्टेडियम है। अभी हमने धर्मशाला स्टेडियम के बारे में पढ़ा, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट स्टेडियम चॉयल डिस्ट्रिक्ट सोलन में स्थित है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई दो हज़ार चार सौ पैंतालीस मीटर है। और आप लोग देख सकते हैं कि इस क्रिकेट स्टेडियम को यानी चौल क्रिकेट स्टेडियम को राजा भूपेंद्र सिंह ने बनाया था। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में सोलन में विश्व का सबसे ऊंचा पोलो मैदान भी है। तो ये भी आ सकता है कि हिमाचल प्रदेश में विश्व का सबसे ऊंचा पोलो मैदान कहाँ स्थित है, तो वो भी सोलन में ही स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, वर्ष 1888 में सर्वप्रथम डूरंड कप फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन यहाँ किया गया। तो पहले ये पता होना चाहिए कि ये डूरंड कप है किससे रिलेटेड है, फुटबॉल से रिलेटेड है। इसका आयोजन हिमाचल प्रदेश में किया गया 1880 में पहली बार किया गया और ये अन्ना डेल ग्राउंड शिमला में किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट कप है डूरंड कप, किससे रिलेटेड है, फुटबॉल से, और इसका पहली बार आयोजन कहाँ हुआ तो अन्ना डेल ग्राउंड शिमला में हुआ। कुछ और इसकी 6117 यहाँ आपने फीट कर लेना है, फीट इसकी ऊंचाई है। और एशिया की सबसे पुरानी प्रतियोगिता है डूरंड कप। और अन्ना डेल मैदान में पहले पोलो का आयोजन किया जाता था। अन्ना डेल मैदान में ही आपका डूरंड कप खेला जाता है, लेकिन डूरंड कप खेलने से पहले यहाँ पर पोलो का आयोजन किया जाता था और बाद में जब यहाँ पर फुटबॉल का आयोजन शुरू हुआ तो पोलो को शिफ्ट करके कोलकाता जो है वो ले जाया गया। आप लोगों की।